हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपके बालों को तेज़ी से बढ़ाने के साथ साथ बालों को बहुत तेज़ी से सिल्की शाइनी स्मूथ बनाने के लिए आज मैं जो रेमेडी आपके साथ में शेयर कर रही हूँ ना दोस्तों, ये जो रेमेडी है आपके बालों को बहुत ही अच्छे रिजल्ट देगी। एक यूज़ से ही आपके बाल बहुत तेज़ी से सिल्की होना शुरू हो जाएंगे। अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है, बहुत ज़्यादा फ्रेजी है आपके बाल, आपके बालों में कोई भी शाइन नहीं है, तो इस रेमेडी को अगर पहली बार आप लगाएंगे ना अपने बालों पर तो बहुत तेज़ी से आपके बाल स्मूथ होना शुरू हो जाएंगे। साथ ही साथ आपके बालों में बहुत ही अच्छा एक बाउंस आएगा। इसके अलावा आपके बालों को बहुत तेज़ी से ये ग्रोथ देगी और बालों का झड़ना रोकेगी। साथ ही साथ दोस्तों आपके बाल जो हैं दो मुँहे हो रहे हैं या फिर आपके बालों की ड्राई स्कैल्प है तो ये आपकी ड्राई स्कैल्प को भी तेज़ी से मॉइस्चराइज करेगी। डैंड्रफ वगैरह की समस्या आपकी स्कैल्प से बहुत तेज़ी से खत्म करेगी। दोस्तों सिर्फ आप इस रेमेडी को इस्तेमाल करके देखें। साथ ही साथ आज की ये जो रेमेडी है ना दोस्तों, आपके बालों के लिए तो इम्पॉर्टेंट है ही और दोस्तों आपके स्किन के लिए भी ये बहुत ही अच्छा काम करेगी। आपकी स्किन को लाइट, टाइट और ब्राइट बनाने में, साथ ही साथ आपके ओपन पोर्स की जो समस्या है ना स्किन पर, उसको बहुत तेज़ी से स्किन से ख़त्म करेगी। आपके ओपन पोर्स को मिनिमाइज करने में ये रेमेडी जो है आपकी बहुत ही अच्छे से हेल्प करने वाली है। और दोस्तों आप अगर अपने चेहरे पे बहुत ज़्यादा ड्राइनेस महसूस करते हैं, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा रफ हो चुकी है, तो आपकी जो स्किन है ना उसको बहुत तेजी से सॉफ्ट बनाने में भी आपकी ये जो रेमेडी है ना हेल्प करने वाली है। अगर समय से पहले आपके चेहरे पे एजिंग साइन ज्यादा दिखते हैं, पिगमेंटेशन है, दाग धब्बे हैं, तो आपकी ये प्रॉब्लम भी इस रेमेडी के साथ में खत्म होने वाली है। दोस्तों आपके बाल और आपकी स्किन दोनों को इतने गजब के रिजल्ट देगी ना ये कि आप इस रेमेडी को एक बार लगाने के बाद दोबारा से रेडी करना जरूर चाहेंगे। मेरे कहने से दोस्तों इस रेमेडी को जरूर रेडी कीजिएगा। आज की ये जो रेमेडी है ना हमने किस तरीके से रेडी किया दोस्तों, इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपने क्या करना है, गैस पर एक पैन को रखना है और दोस्तों इसमें आपने एक चम्मच फ्लैक्सीड डालना है और दोस्तों आपने नेक्स्ट इसमें डालना है आधा चम्मच कॉफ़ी पाउडर। नेक्स्ट इसमें जो आपने डालना है ना दोस्तों वो डालना है राइस। यहाँ पर राइस जो है ना दोस्तों उनको आप धोकर ही इस्तेमाल कीजिएगा, जो कि इसमें जो गंदगी होती है वो क्लीन हो जाए अच्छे तरीके से। अब आपने दोस्तों क्या करना है, इसमें डेढ़ गिलास के आसपास पानी डालना है। यहाँ पर मैं डेढ़ कटोरी पानी डाल रही हूँ इसमें और इसको अच्छे से बॉईल करना है लगभग तीन से चार मिनट के लिए, क्योंकि ये जो फ्लैक्सीड हमने डाले हैं ना और राइस इसमें डाला है, ये ये पानी को जेल में कन्वर्ट कर देता है। तो इसके लिए आपको इसको तीन से चार मिनट बॉईल करना है ताकि इनके जितने भी न्यूट्रिएंट्स है ना वो इस पानी में इन्फ्यूज हो जाए। दोस्तों फ्लैक्सीड आपकी स्किन को बहुत तेजी से लाइट करता है, आपकी स्किन को बहुत अच्छा ग्लो देता है, आपकी स्किन के एजिंग साइन को खत्म करता है। स्किन बहुत ज़्यादा ढीली हो चुकी है तो स्किन को बहुत तेजी से टाइट करने में आपका हेल्प करता है। और दोस्तों ये आपके बालों को बहुत तेजी से ग्रोथ देता है, आपके बालों को बहुत तेजी से सॉफ्ट, सिल्की और स्मूथ बनाने में आपकी मदद करता है। बालों की जो जितनी भी ड्राइनेस है ना उसको बालों से हटाता है। नेक्स्ट आपने जो इसमें कॉफी डाली है ना वो दोस्तों आपके चेहरे के दाग धब्बों को तो खत्म करती है, आपके चेहरे को बहुत अच्छे से क्लीन बनाती है, कालेपन को चेहरे से ख़त्म करती है और दोस्तों आपके बालों को बहुत तेज़ी से शाइनी स्मूथ बनाने में आपकी हेल्प करती है। आपकी ग्रे हेयर की जो परेशानी है ना, वो आपके बालों से ख़त्म करती है और दोस्तों आपके बाल जो है बहुत तेज़ी से इसके इस्तेमाल से स्मूथ और सॉफ्ट होना शुरू हो जाते हैं। साथ ही साथ स्कैल्प बहुत तेज़ी से मॉइस्चराइज होना शुरू हो जाती है। इसके साथ साथ दोस्तों आपने इसमें जो चावल डाले हैं ना, चावल आपकी स्किन को बहुत लाइट और टाइट बनाने में आपकी मदद करता है। चेहरे पे जितने भी दाग धब्बे हैं, एजिंग साइन है, उसको चेहरे से हटाता है। आपकी स्किन को ये टाइट करता है, जिसकी वजह से आपकी स्किन पर एजिंग साइन की जो प्रक्रिया है ना, वो ढीली होती है। और दोस्तों, आपके बालों को भयंकर तरीके से बढ़ाने में ये बहुत तेज़ी से आपकी मदद करता है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं ना दोस्तों, तो इसके इस्तेमाल से आपके बालों का झड़ना बहुत कम होता है और बाल बहुत तेज़ी से बढ़ना शुरू हो जाते हैं। साथ ही साथ आपके बाल अगर रफ और ड्राई है तो आपके बालों को बहुत तेज़ी से सिल्की शाइनी स्मूथ बनाने में आपकी मदद करता है। अब दोस्तों यहाँ पर इन्हें अच्छे तरीके से तीन से चार मिनट बॉईल करने के बाद आपने क्या करना है, इसको गरम गरम में एक बाउल में स्टेन करके ले लेना है। अगर दोस्तों आप इसको ठंडा होने का वेट करेंगे ना, या थोड़ा सा और ज़्यादा यहाँ पर ठीक हो जाएगा तो ये छनने में नहीं आएगा और बहुत ही दिक्कत होगी इसको छानने। तो आपने क्या करना है दोस्तों, इसको गरम गरम ही यहाँ पर छानना है। जब आप इसको छान के ठंडा कर लेंगे तो ये इस तरीके से जेल सा बन जाएगा, जो कि आपके बाल और स्किन के लिए गजब के रिजल्ट देने वाला है। अगर आप इसको अपने बालों पर और स्किन पर इस्तेमाल करेंगे, इसका इस्तेमाल आपको किस तरीके से करना है दोस्तों, सबसे पहले आपने क्या करना है, अपने चेहरे पर थोड़ा सा इसको बहुत अच्छे तरीके से आपको पहले फेस को क्लीन कर लेना है। क्लीन फेस पर ही इसका इस्तेमाल आपने करना है। थोड़ा सा आप यहाँ पर ये जेल लेकर अपने फेस पर अच्छे से मसाज देंगे। अगर इस रेमेडी को डेली आप अपने चेहरे पर लगाएंगे ना तो दोस्तों आपकी लूज स्किन बहुत तेज़ी से टाइट होना शुरू हो जाएगी और आपके जो पोर्स बड़े हो चुके हैं ना दोस्तों, उन्हें ये मिनिमाइज करने में आपकी बहुत ही अच्छे से हेल्प करेगा। साथ ही साथ आपकी स्किन पे जितने भी दाग धब्बे हैं उनको लाइट करके उनको बहुत ही अच्छे तरीके से क्लीन करेगा आपकी स्किन से और आपकी स्किन को ब्राइट लुक देने में आपकी मदद करेगा। इसके साथ साथ आपकी स्किन को बहुत अच्छे तरीके से ये ग्लोइंग बनाएगा। और दोस्तों आपने अच्छे से यहाँ पर अपने फेस की दो से चार मिनट तक मसाज करनी है। मसाज करने के बाद आप इसको अपने फेस पर सूखने देंगे ताकि ये आपकी जो स्किन है उस पर अच्छे तरीके से एब्जॉर्ब हो जाए। दोस्तों जब अच्छे तरीके से ये सूख जाएगा ना तो आप नॉर्मल पानी से अपने फेस को वॉश कर लीजिएगा। पहले ही उससे आपकी स्किन बहुत सॉफ्ट लगना आपको शुरू हो जाएगी। दोस्तों आपने क्या करना है, जो बाकी का बचा हुआ था ना उसको आप चाहें तो आपने क्या करना है, अपने बालों पर थोड़ा-थोड़ा लगा लेना है। सारे बालों में स्कैल्प में अच्छे तरीके से लगाना है और अपने बालों की लेंथ पर भी उसको अच्छे तरीके से लगाना है। जब अगर आपके पास दोस्तों ये और बच जाता है, आप इसको इसी क्वांटिटी में बनाइएगा कि इसको तीन तरीके से आप इस्तेमाल कर सके। जब दोस्तों फेस और हेयर दोनों पर इस्तेमाल करने के बाद ये आपके पास में बचेगा तो आपने क्या करना है, कोई भी फेवरेट शैम्पू अपना इसमें डाल लेना है।
और उससे दोस्तों अपने बालों को अच्छे तरीके से वॉश करना है। आप अगर इस रेमेडी को इस तरीके से इस्तेमाल कर लेंगे ना दोस्तों अपने बालों के लिए, तो दोस्तों आपके बाल ना बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और सॉफ्ट होना शुरू हो जाएंगे और दोस्तों आपके बाल धीरे धीरे बढ़ना भी शुरू हो जाएंगे, बालों का झड़ना भी रुकेगा, सारी समस्याएं आपके बालों से खत्म होगी। इंस्टेंट आपके बालों को बहुत तेजी से शाइनी बनाएगा और दोस्तों आपके बाल बहुत ही सिल्की हो जाएंगे इसके इंस्टेंट इस्तेमाल से। एक ही बार इस्तेमाल करके देखिए, बहुत तेजी से आपके बालों में सिल्की बनाएगा। दोस्तों यहाँ पर मैंने क्या किया है, यहाँ पर एक शैम्पू को ना, यहाँ मेरी वीडियो थोड़ी सी कट हो गई थी, एक शैम्पू को मैंने इसमें अच्छे से कट करके डाल दिया है और डालने के बाद दोस्तों आप अपने hair को इससे वॉश कीजिए अच्छे से स्कैल्प की मसाज करते करते। अगर आप नॉर्मली आप अपने बालों पर इसको नहीं लगाना चाहते हैं ना, अगर आपके पास समय नहीं है नॉर्मली इसको अपने बालों पर लगाने का, तो आप शैम्पू में इस तरीके से इस्तेमाल इसको ज़रूर करें, तब भी ये आपके बालों को अच्छे रिजल्ट देगा। अच्छे रिजल्ट अगर इसके पाना चाहते हैं ना दोस्तों फेस पे, तो आप इसको रेगुलर अपने फेस पर आप सात दिन इसको लगा के देखें, डेली अपने चेहरे पे इसको लगा सकते हैं। फेस को वॉश करने के बाद इसकी पाँच मिनट मसाज दें और उसके बाद इसको सूखने दें। अगर दोस्तों हफ्ते में तीन दिन इसको अपने बालों पर लगाएंगे ना, तो अभी आपके बालों को ये बेस्ट रिजल्ट दे पाए।